हेलो एवरीवन, बच्चों, मैं Dr.DURGAVATI SINGH। आज हम आपको पढ़ाएँगे समाजशास्त्र में tribes, माने जनजातीय समाज। जनजातीय समाज किसको कहते हैं, ट्राइबल सोसाइटी किसको कहते हैं। जनजाति, वन्य जाति, आदिम, आदिवासी, वनवासी, गिरिजन और अनुसूचित जनजाति आदि नामों से इसको संबोधित किया जाता है। इन्हें आदिम या आदिवासी इसलिए कहा जाता है कि ये भारत के प्राचीनतम निवासी माने जाते हैं और संभवतः भारत में द्रविड़ों के आगमन से पूर्व यहाँ ये ही लोग निवास करते थे। बैरियर एल्विन ने इन्हें आदिम जाति के नाम से संबोधित किया है। आगे आप लोग पढ़ेंगे अनुसूचित जाति, तो इनको साइमन कमीशन ने नाम दिया जनजाति, और उसके भी पहले घूरिये महोदय ने इन्हें पिछड़े हिंदू कहा था, जो कि पिछले बार 2016 के पीजीटी एग्जाम में पूछा था एक क्वेश्चन। और बैरियर एल्विन की एक डेफिनेशन भी है कि आदिवासी भारतवर्ष की वास्तविक स्वदेशी उपज हैं, जिसकी उपस्थिति में प्रत्येक व्यक्ति विदेशी है। ये वे प्राचीन लोग हैं जिनके नैतिक अधिकार और दावे हजारों वर्ष पुराने हैं, वे सबसे पहले यहाँ आए। ठक्कर बापा ने भारतीय संविधान निर्मात्री सभा के सदस्य जयपाल सिंह ने इन्हें आदिवासी के नाम से संबोधित किया और आदिवासियों के मसीहा कहा था ठक्कर बापा ने। और देखिए बैरियर एल्विन ने इन्हें आदिम जाति, ठक्कर बापा ने आदिवासियों की मसीहा और जयपाल सिंह ने इन्हें आदिवासी नाम दिया। इसके अलावा घूरिये महोदय ने पिछड़े हिंदू कहा था, बाहरी जाति कहा था इन्हें। माना का सिद्धांत कौन दिया था वो हट्टन ने, हट्टन ने इन्हें बाहरी जाति कहा था। इसके अलावा डॉक्टर घूरिये इन्हें भारत के आदिवासी नहीं मानते बल्कि पिछड़े हिंदू, अभी तो बोले ही। देखिए जैसे अगर आप लोग इसको नोट करना चाहें तो कर ले, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, कभी कभी एक नंबर क्वेश्चन दे देता है। बैरी, बैरियर एल्विन ने अनुसूचित जात जनजातियों को आदिम जाति, ठक्कर बापा ने आदिवासियों का मसीहा और जयपाल सिंह ने आदिवासी और डॉक्टर घूरिये ने पिछड़े हिंदू कहकर इनका संबोधन किया था। उन्होंने ऐतिहासिक प्रमाण देकर यह स्पष्ट करने का प्रयास किया कि अधिकांशतः जनजातियां हिंदू धर्म को मानती हैं, अतः ये हिंदू जात समाज का ही अंग है। कुछ विद्वान इन्हें भाषा के आधार पर जनजातियां कहते हैं क्योंकि इनके द्वारा बोले जाने वाली भाषाएँ जनजाति भाषा की श्रेणी की होती हैं। भारतीय संविधान में कुछ वर्गों जो कि सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक दृष्टि से पिछड़े हुए हैं, उत्थान कल्याण के लिए विशेष प्रावधान किए गए हैं। इसी आशय से जिन जातियों के नाम संविधान की अनुसूची में शामिल किए गए हैं उन सभी को अनुसूचित जनजाति के नाम से पुकारा जाता है। जनजाति को और अधिक स्पष्ट करने के लिए देखिए इसको बहुत सारे लोगों ने परिभाषित किया है, जिसमें गिलिन और गिलिन ने अपनी बुक कल्चरल सोशियोलॉजी में लिखा है, कहा है कि स्थानीय आदिम समूहों के किसी भी संग्रह को जो कि एक सामान्य क्षेत्र में रहता हो, एक सामान्य भाषा बोलता हो और एक सामान्य संस्कृति का अनुसरण करता हो, एक जनजाति कहते हैं। मतलब सामान्य तीन बार जिस डेफिनेशन में आ जाएगा समझ लीजिए कि वो गिलिन और गिलिन की है, उन्होंने अपनी बुक कल्चरल सोशियोलॉजी में इसको लिखा है। डॉक्टर रिवर्स महोदय, इन्होंने कहा है कि जनजाति एक ऐसा सरल प्रकार का सामाजिक समूह है जिसके सदस्य एक सामान्य भाषा का प्रयोग करते हैं तथा युद्ध आदि सामान्य उद्देश्यों के लिए सम्मिलित रूप से कार्य करते हैं। ये तो हो गया रिवर्स का।
मजुमदार महोदय ने लिखा है कि एक जनजाति परिवारों या परिवारों के समूहों का संकलन है, जिसका एक सामान्य नाम होता है, जिसके सदस्य एक निश्चित भूभाग में रहते हैं। तो देखिए, समूहों का संकलन हो जाएगा मजुमदार और सामाजिक समूह हो जाएगा रिवर्स। ग्लीन और ग्लीन में सामान्य कई बार प्रयोग किया गया है, तीन चार बार। इसके अलावा आपके राइटर हैं, देखिए इंपीरिकल गजेटियर्स ऑफ इंडिया के अनुसार एक जनजाति परिवारों का एक संकलन है जिसका एक नाम होता है, जो एक बोली बोलती है, एक सामान्य भूभाग पर अधिकार रखती है, अधिकार जताती है, उसे प्राय अंतर्विवाह नहीं करती है, उसको जनजाति कहते हैं। हाबल महोदय ने हाबल महोदय ने अपनी book a man in the primitive world में लिखा है कि एक जनजाति एक सामाजिक समूह है जो एक विशेष भाषा बोलता है, एक विशेष संस्कृति रखता है, जो उन्हें एक दूसरे जनजाति समूहों से पृथक करती है। यह, यह अनिवार्य उसे राजनीतिक संगठन नहीं है। चार्ल्स विनिक महोदय ने dictionary of sociology, dictionary of anthropology book में लिखा है कि एक जनजाति में क्षेत्र, भाषा, सांस्कृतिक समरूपता तथा एक सूत्र में बंधने वाला सामाजिक संगठन आता है। इसके अलावा राल्फ पिडिंगटन महोदय ने an introduction to social anthropology book में लिखा है कि हम एक जनजाति की व्यक्तियों के एक समूह के रूप में व्याख्या कर सकते हैं जो कि समान भाषा बोलता हो, समान भूभाग में निवास करता हो तथा जिसकी संस्कृति में समरूपता पाई जाती हो। इस तरह से आपने इतनी सारी जनजाति के डेफिनेशन को देखा जिसको आप कोड भाषा से अपने हिसाब से ट्रिक लगा के याद कर सकते हैं। जैसे ग्लीन और ग्रीन की थी तो कल्चरल सोशियोलॉजी में उन्होंने सामान्य सामान्य का कई बार प्रयोग किया है। उसके बाद दूसरे राइटर क्या थे, रिवर्स महोदय, उन्होंने सामाजिक समूह माना है। और डॉक्टर मजुमदार ने कहा है कि यह समूहों, जनजाति परिवारों या परिवारों के समूह का संकलन होता है जिसका एक नाम होता है, जिसके सदस्य निश्चित भूभाग में रहते हैं। और इसके अलावा हाबल महोदय हैं, इन्होंने जनजाति को, इन्होंने भी सामाजिक समूह माना है जो एक विशेष छात्र संस्कृति रखता है, दूसरी जनजातियों से पृथक करता है। चार्ल्स विनिक महोदय ने क्या कहा है, एक जनजाति में क्षेत्र, भाषा, सांस्कृतिक समरूपता एक सूत्र में बंधने वाला सामाजिक संगठन आता है। सूत्र याद रखिएगा, चार्ल्स विनिक का हो गया। राल्फ पिडिंगटन का क्या है, एक जनजाति की व्यक्तियों के एक समूह के रूप में व्याख्या कर सकते हैं जो एक समान भाषा बोलता है, समान भूभाग में निवास करता है, जिसकी संस्कृति में समरूपता, समरूपता शब्द पिडिंगटन से कनेक्ट कर लीजिएगा। और इस तरह से अब लास्ट में आप देखेंगे कि जनजाति क्या है, तो एक ऐसा क्षेत्रीय मानव समूह है जिसकी एक सामान्य संस्कृति, भाषा, राजनीतिक संगठन, एक व्यवसाय होता है एवं जो सामान्यतः जन अंतर विवाह के नियमों का पालन करती है। अधिकांशतः जनजातियां देखिए पहाड़ों, कंदराओं, गुफाओं, जंगलों वगैरह में पाई जाती है। पूरे इंडिया की पचास परसेंट वन आपके हमारे स्टेट एमपी में पाया जाता है। मध्य प्रदेश नाम भी उसका है, तो मध्य प्रदेश में ज़्यादातर जनजातियाँ भी निवास करती हैं क्योंकि वहाँ पे जो लकड़ी होती है उसको काट के वो अपना जीविका पार्जन करते हैं उससे। और जो पानी वाले स्थान होते हैं जैसे नीलगिरी की पहाड़ी में टोडा, कोटा, खस वगैरह का नाम आप लोग सुने होंगे, तो ये लोग वहाँ से अपना पानी में मछली वगैरह पालन करके अपना जीविका पार्जन करते हैं। तो ये तो हो गया जनजातियों का अर्थ और परिभाषा। इसकी विशेषताएं भी आप लोग देख लीजिए, इसके सारे पॉइंट देख लेते हैं। जैसे जनजातियों को सामान्य भूभाग, सामान्य भाषा, विस्तृत आकार, अंतर्विवाह, एक नाम, सामान्य संस्कृति, आर्थिक आत्मनिर्भरता, राजनीतिक संगठन, सामान्य निषेध, ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं एक जनजाति में। तो जा, जातियों में भी पाई जाती हैं, लेकिन इनमें यह है कि सामान्य भूभाग लगभग सब लोग एक जगह ही रहते हैं। सामान्य भाषा, सबकी भाषा भी मोस्टली लोगों की एक जैसी होती है। विस्तृत आकार, विस्तृत आकार माने एक जनजाति परिवारों का एक संकलन होता है जिसमें वंश समूह और भांति दल अनेक भांति दल होते हैं। यही कारण है कि इनकी सदस्य संख्या अन्य क्षेत्रीय समुदायों से अधिक होती है। ये अंतर्विवाह करते हैं, इनका एक नाम होता है, इनकी एक सामान्य संस्कृति होती है जिसमें लोकाचार, प्रथा, परंपरा, रूढ़ि, नियम, कला, धर्म, संगीत, नृत्य, खान पान, भाषा, रहन सहन, विचार, विश्वास, मूल्य, ये सारी चीज़ें आती हैं। धार्मिक आत्मनिर्भरता, एक जनजाति अपनी सभी आर्थिक व्यवस्थाओं को स्वयं ही पूरा करने में सक्षम होती है। किसी कोई फल फूल एकत्रित करती है, पशुचारण करती है, कोई कृषि एवं गृह उद्योग और उसके द्वारा आवश्यकता की वस्तुएँ जनजाति के बाहर स्वयं ही जुटा लेती हैं। कभी कभी वह अपने पड़ोसी समाजों से भी विनिमय करते हैं। राजनीतिक संगठन, इनका एक राजनीतिक संगठन होता है, अधिकांशतः उसमें एक मुखिया होता है जो परंपराओं का पालन कराने, नियंत्रण कर बनाए रखने, नियमों का उल्लंघन कराने वालों के लिए दंड की व्यवस्था करता है। और इनके में कभी कभी मुखिया और वयोवृद्ध लोग भी होते हैं। सामान्य निषेध भी उसमें होता है। एक जनजाति खान पान, विवाह, परिवार, व्यवसाय, धर्म आदि से संबंधित सामान्य निषेधों का पालन करते हैं। भारत में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या के बारे में पूछा है तो उन्नीस सौ इकतालीस में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या लगभग ढाई करोड़ थी। इक्यावन में इसकी जनसंख्या एक करोड़ इक्यानवे लाख रह गई। इस कमी का कारण मतलब लेस हुई उसमें कुछ जनजाति क्षेत्र पाकिस्तान में चले गए थे इस कारण। और इकसठ में जनजातियों की जनसंख्या फिर से दो करोड़ निन्यानवे लाख हो गई और इक्यासी में फिर बढ़ करके इतनी हो गई पाँच करोड़ सोलह लाख अट्ठाईस हज़ार छः सौ अड़तीस और एक में इतना हो गई आठ करोड़ और उसके बाद अब प्रेजेंट में बढ़ करके ग्यारह में दस करोड़ हो गई है। और जनसंख्यात्मक दृष्टि भारत के विभिन्न प्रांतों में असमानता पाई जाती है। मध्य प्रदेश में जनसंख्या सबसे अधिक है। अभी मैंने बताया ना पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा वन मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। वनों से ही इनको लकड़ी वगैरह से अपना जीविकोपार्जन का साधन है, इसलिए मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। उसके बाद उड़ीसा, बिहार, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, असम, इन सब राज्यों में इनकी जनसंख्या का अधिकतर अंश निवास करता है। उत्तर प्रदेश, केरल, तमिलनाडु में इनकी संख्या कम है। आगे राज्यवार इनका वर्णन दिया गया है। आप जैसे देखिए कुछ क्षेत्रीय आधार पे भी यहाँ पे मैंने नोट कर किया हुआ है, इसको आप लोग चाहे तो नोट कर सकते हैं tribes का। जैसे G S Guha, B S Guha का नाम सुना होगा आप लोगों ने। क्षेत्रीय आधार पर जनजातियों के तीन भागों में बांटा है, पूर्वोत्तर क्षेत्र, मध्य क्षेत्र, दक्षिणी क्षेत्र। पूर्वोत्तर क्षेत्र में कौन कौन सा आएगा तो कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, बंगाल, असम, सिक्किम। और मध्य प्रदेश में क्या क्या मध्य क्षेत्र में आएगा बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश। दक्षिणी क्षेत्र में केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु आएगा। भाषागत आधार पर जनजातियों को चार भागों में बांटा गया है, इंडो यूरोपियन, द्रविड़ियन, ऑस्ट्रियन और तिब्बती चीनी। जनजातियों में देखिए यहाँ पे कुछ नाम दिए हुए हैं और उनके इस पे वो जगह दिया कि किस जगह कौन सी जनजाति निवास करती है। देखिए एक साइड में जनजातियाँ हैं, एक तरफ़ निवास स्थान है। जैसे सबसे पहले बरनवाल, गद्दी, गुर्जर, लद्दाखी, ये सब जम्मू कश्मीर में पाए, नाम से ही लग जा रहा है। देखिए लाहौली, गद्दी, क्योरा हिमाचल प्रदेश में, खस जनजाति उत्तराखंड में, भोटिया, थारू यूपी उत्तराखंड में, लेपचा सिक्किम में पाई जाती है, कादर, उरुली और मोपला केरल में पाई जाती है। और कुकी जनजाति मणिपुर और असम में, खासी, गारो जयंतिया मेघालय में, गोंड जनजाति राजस्थान में, संथाल जनजाति झारखंड उड़ीसा में, चकमा जनजाति मिजोरम में, जुआंग, खरिया, भुइया, ओरांव हो ये सब उड़ीसा में पाई जाती है। भूमि जनजाति एमपी में पहले झारखंड में, नागा जनजाति नागालैंड में, चुकता, जारा, जारवा, जोंगी, निकोबारी, सांपनी, सेंटिल ये सब अंडमान निकोबार में पाई जाती है। जनजातियों पर किए गए अध्ययन, देखिए कुछ राइटर जो जनजातियों पर अध्ययन किए गए हैं उनके नाम फेमस है। जैसे भील पे किसने किया है तो टीबी नायक ने किया था। कमार जनजाति पे एस सी दुबे हमारे श्यामचरण दुबे ने किया था। ओरांव जनजाति पे एस सी राय ने किया था। टोडा पे डब्ल्यू एच आर रिवर्स ने किया था। बैगा जनजाति पे बैरियर एल्विन ने किया था। कोली जनजाति पे घूरिये ने किया था। इस तरह देखिए बहुत टेढ़ा लग रहा है आपको, लेकिन इसको एक से दो बार रिवाइज करेंगे, कम से कम तीन बार किसी चीज़ को आप रिवाइज करेंगे तो आपको धीरे धीरे वो कंठस्थ होने लगती है। लिख लेंगे तो आपको ज़्यादातर नहीं भूलता है। अब परिवीक्षा विवाह पर किसने किया था अध्ययन परिवीक्षा विवाह का, तो कुकी और जयंतिया जनजाति। परीक्षा विवाह किसमें किया जाता है तो भील, खासी और लंबाडा जनजाति में। हरण विवाह मुंडा हो बिरहोर में। लेबिरेट और विधवा या देवर से विवाह थारू, भील, खरिया, खस। दूध लौटाया, दूध लौटावा या विवाह विनिमय कुकी गोंड में। अपराधी जनजातियां कौन कौन सी हैं? चेरू, कोरबा यूपी के, यूपी के सात सातयामाद में। परिहार प्रथा पाई जाती है टायलर, टायलर के द्वारा इसको परिहार वाला किया गया है। मलेनेशिया के मातृवंशी ट्रोबियांडा भाई बहन में। परिहास संबंध किसने परिहास संबंध का उल्लेख किसने किया है तो रेडक्लिफ ब्राउन महोदय ने किया है। माध्यमिक संबोधन को टायलर ने दिया है। पितृस्वश्रमेय टोडा बच्चों का बुआ द्वारा नामकरण जो किया जाता है एक संस्कार है। सहकष्टी प्रथा कुवैड टोडा खासी जनजाति में पाई जाती है। पोटलैच प्रथा मैलिनोवस्की ने बैगा जनजाति में शुरू किया था, मार्शल मास के नाम पर दिया गया था। कुला विनिमय, सौलवा, हिसार, बाजूबंदी, गाली ये सब मैलिनोवस्की ने किया था। लाबोला विवाह के अवसर पर दी गई भेंट को लाबोला कहते हैं। तो ये सब हो गया अनुसूचित जनजातियों के मेन मेन चीज़ें। अब उनका आपने उसमें डेफिनेशन पढ़ा, मीनिंग पढ़ा, मीनिंग, डेफिनेशन, कैरेक्टरिस्टिक्स और ये कुछ विशेष जनजातियों के कि कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, किन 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 राइटरों द्वारा कहाँ कहाँ का अध्ययन किया गया है और किस जनजाति में कौन सी प्रथा मनाई जाती है। ये मेन मेन चीज़ें मैंने नोट किया था जिसको आपको बताया। अब आप लोग ट्राइफेड का नाम सुने होंगे, आईआरडीपी का नाम सुने होंगे। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय कब स्टार्ट किया गया? 1999 में। पंजाब हरियाणा में एक भी नहीं है क्या? आईएससी। और सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ पे है? एमपी में है। प्रतिशत है मिजोरम में सबसे ज़्यादा। युवा गृह कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? देखिए गोंड, गोंड जनजाति में घोटुल पाया जाता है। ग और घ से मिला लीजिए। मुंडा हो बिरहोर गिटियोरा में, ओरांव जनजाति घुमकड़िया में, भोटिया रंग भंग में, जुआंग दरबार में। और देखिए इनसे जनजातियों से संबंधित कुछ अनुच्छेद हैं। 275 है, 275 एक केंद्र सरकार और राज्य सरकार के मध्य अनुदान के लिए 325, 325 वोट देने का अधिकार है, 330 लोकसभा में अधिनियम अधिकार है, 332 विधानसभा में, 335 नौकरियों में रिजर्वेशन है, 338 राष्ट्रपति विशेष अधिनियम आयुक्त। झूम कृषि किस जनजाति में पाई जाती है? तो नागा जनजाति में पाई जाती है। तो बच्चों ज़्यादा आज के लिए इतना ही बहुत है। आप लोग मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और टॉपिक पे वीडियो बनाऊं तो उसको कमेंट के माध्यम से मुझे बताइए, मैं आप लोगों के लिए तैयार करूंगी। और इन्हीं शब्दों के साथ बच्चों, thank you, thank you very much.